हेलो बच्चों, तो कैसे हैं आप लोग? mr star series के पहले दो लेक्चर में मैंने आपको कुछ mr star बताए थे। आज फ्लूइड के mr star में बताऊंगा जो ना कभी आपने देखा होगा, सुना होगा और ना ही इस लेवल पे आपने कभी सोचा होगा। कुछ क्वेश्चंस मैंने लिए हैं आईआईटी, एम्स, नीट के, और उसके थ्रू मैं आपको mr star सिखाऊंगा। चलिए देखते हैं। यह क्वेश्चन है बेटा नीट 2016 का। 99% बच्चे इस सवाल को छोड़ के आए थे। क्यों? क्योंकि लैंग्वेज लेंदी है, कैलकुलेशन लेंदी है, और mr star एक ऐसी चीज है जो आसान सवाल में नहीं लगता, एकदम जोरदार सवाल में जोरदार कंसेप्ट लगता है। और मैं जब तुम्हें ये सिखा दूंगा इस सवाल का, तुम ऑप्शन देख के सीधा हाथ रख दोगे और बोलोगे यही सही होगा। चलो सवाल पढ़ते हैं। Two non mixing liquid of density rho and n rho. पहले लिक्विड की डेंसिटी है बेटा रो और नीचे वाले लिक्विड की डेंसिटी एन रो। सर आपको कैसे पता नीचे वाले लिक्विड की डेंसिटी एन रो होगा? सर हम तो यही नहीं समझ पाएंगे। ध्यान से देखिए, ये कह रहा N is greater than 1। तो एक लिक्विड है जिसकी डेंसिटी रो है और दूसरी लिक्विड है जिसकी डेंसिटी एन रो है, जहां पे एन ज्यादा है मतलब दूसरी लिक्विड की डेंसिटी एन टाइम्स ज्यादा है और हायर डेंसिटी का लिक्विड नीचे रहता है। क्लियर है? तो ये एन रो और this is rho are put in a container, then height of each liquid is h. यहां पे देखिए कंटेनर में इस लिक्विड का हाइट स्मॉल एच है और इस लिक्विड का भी हाइट स्मॉल एच है, कुछ एच मान लेते हैं। और solid cylinder of length capital L, solid cylinder है जिसका लेंथ है बेटा कैपिटल एल। मैं रफ्तार में लिख रहा हूं क्योंकि मैंने सवाल पहले से पढ़ा हुआ है, कोई खास बात नहीं है। ऑफ डेंसिटी स्मॉल डी, इस सॉलिड सिलेंडर की डेंसिटी है बेटा small D in this container. Then cylinder float with the axis vertical and length PL, जहां पे P एक से कम है, in the denser liquid. Denser liquid कौन सा होगा? नीचे वाला। इस पूरे लिक्विड का, सॉरी, इस पूरे सिलेंडर का नीचे वाले लिक्विड में पीएल हिस्सा फ्लोट कर रहा है, तो ऊपर हो जाएगा L minus PL। देख रहे हो कितना भयंकर एक्सप्रेशन आ रहा। In the denser liquid, then density D is equal to, इस सॉलिड सिलेंडर का डेंसिटी स्मॉल डी क्या होगा ये पूछा है। बेटा सबसे पहले हम करेंगे मजदूरी। क्या कहता है मजदूरी? मजदूरी कहता है कि कोई भी चीज अगर लिक्विड में फ्लोट कर रहा हो या सिंक हो जाए या बीच में कहीं, अ, इक्विलिब्रियम कंडीशन में हो, तो आर्किमिडीज प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग ये लिक्विड ऊपर पे बैंड फोर्स लगाएगा एफ बी वन और ये नीचे वाला लिक्विड भी ऊपर ही बैंड फोर्स लगाएगा एफ बी टू। तो जब दो फोर्स ऊपर लग रहे हैं तो इक्विलिब्रियम कंडीशन में क्यों है? क्योंकि इस पे ग्रेविटेशनल फोर्स नीचे लग रहा होगा एम जी। तो आप यहां पे लिखेंगे फर्स्ट लिक्विड का buoyant force plus second liquid का buoyant force is equal to M G. First liquid का बैंड फोर्स हो जाएगा बेटा रो डेंसिटी इंटू इसका वॉल्यूम, एरिया मान लो ए और इसका लेंथ हो जाएगा एल कॉमन निकाल लोगे तो वन माइनस पी, ये हो गया rho V G plus F B two is equal to M G को लिख सकते हैं आप सिग्मा वी जी, वी को लिखेंगे एरिया, कुछ ए मान लो इंटू लेंथ है। फिर इसको सिंप्लीफाई करो और फिर ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप उसको मैनिपुलेट करो और फिर आंसर देखो। एक तो ये हो गया, और ये मैं इतनी जल्दी इसलिए लिख पाया क्योंकि मैंने सवाल को पहले सॉल्व किया हुआ है। आप भी कर लेंगे, कोई खास बात नहीं। सर इसमें mr star कुछ हो सकता है कि हाँ, जहां पे भी वेरिएबल के क्वेश्चन वहां पे तो mr star होगा ही, ना हो तो भी हम mr star लगाने की कोशिश करेंगे, अभी सिखाऊंगा। इसका mr star बहुत ईजी है। mr star कहता है कि ऐसा एज्यूम करो, एक मिनट ये नीचे फिक्स हो गया, सॉरी, ऐसा एज्यूम करो कि if n is equal to one, अब आधे बच्चे जो रामलाल टाइप है, जो मेरे से कभी नहीं पढ़े, आई एम सॉरी, उनको ये बात पचाने में थोड़ा समय लगेगा कि सर n ग्रेटर देन वन दिया हुआ है, आप इसको सॉरी ग्रेटर देन वन है, आप वन कैसे मान सकते हो? मैं समझ रहा हूं एक से ज्यादा दिया है। अगर तुम एग्जामिनर की बात मानोगे तो एग्जामिनर तेरे साथ खेलेगा, और तुम मेरी बात मानोगे तो तुम क्वेश्चन के साथ खेलोगे। सर ऐसे मान सकता है कि हाँ, वो कह रहा है n से जा-, अ, n is greater than one, लेकिन कितना वन, वन से कितना ज्यादा, दो गुना, चार गुना, छह गुना, ये लिखा है क्या? वो तो लिखा है ज्यादा है, लेकिन कितना ज्यादा है ये मेंशन नहीं है। इसका मतलब हम वन भी मान सकते हैं। तो अगर वन मान लो तो ये लिक्विड और ये लिक्विड की डेंसिटी सेम, हाँ, और उसके अंदर कोई सॉलिड ऑब्जेक्ट रख दो जिसकी डेंसिटी डी है। तो याद करो आर्किमिडीज का तीन केस, अगर सॉलिड की डेंसिटी डी ज्यादा होगा लिक्विड से तो सिंक कर जाएगा, और सॉलिड की डेंसिटी कम होगा लिक्विड की ज्यादा होगा तो फ्लोट करेगा, और डेंसिटी बराबर हो तो कंप्लीटली सबमर्ज होके फ्लोट करेगा। और कंप्लीटली सबमर्ज होके वो ऊपर लेवल में ही सबमर्ज रहे जरूरी नहीं है, कंप्लीटली सबमर्ज वो बीच में भी हो सकता है, यहां साइड में भी हो सकता है, ऊपर भी हो सकता है, कहीं भी सबमर्ज होके फ्लोट करेगा। तो सर अगर आपने एन वन लिखा और क्वेश्चन में लिखा है कि बीच में इंटरफेस पे है, मतलब अंदर कर रहा है वो, तो इफ एन इज वन तो दोनों लिक्विड की डेंसिटी सेम, और इसके अंदर अगर ये फ्लोट कर रहा है तो डी भी रो के बराबर होगा। Hence if N is one then D बराबर रो होना चाहिए। ये है हमारा स्टार। अब ऑप्शन में पुट करके देखते हैं, एन को वन रखने पे डी बराबर रो आना चाहिए, डी की वैल्यू गिवन है, ये डी की वैल्यू तो गिवन है, density D is equal to, ये डी की वैल्यू गिवन है। यहाँ पे देखते हैं डी रो के बराबर आता है कि नहीं एन को वन रखने से। अब एन को वन रखेंगे बेटा टू हो जाएगा, और ये one plus two P है, वन रखोगे ये जीरो आ गया, तो ये टू रो आ रहा है, गलत हो गया, क्योंकि एन को वन रखने से रो आना चाहिए। वन रखोगे दो दो चार, गलत हो गया। यहां पे वन रखोगे ये term zero, zero plus one is one and one into rho is rho, fourth option is correct हो गया, काम खत्म। ये है बेटा mr star.
सोचने की एक छोटी सी सोच, कोई खास बात नहीं। आओ एक स्टेप ऊपर लेके चलते हैं। आईआईटी 2014, बेटा आईआईटी वाले हर स्टूडेंट ये सवाल सॉल्व करते हैं, इवन मेडिकल वाले भी इस स्टूडेंट, मेडिकल वाले स्टूडेंट भी इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। कोई भी बच्चा यहां पे आईआईटी का बैठा हो तो जरूर बताना कि तुमने किया था कि नहीं किया था। सर किया तो था, complete one page and one and half page का सॉल्यूशन है। हाँ मैं भी पहली बार किया था तो बहुत ही कठिनाई हुआ था। सर इसमें हमारे स्टार क्या लगा लोगे, हो ही नहीं सकता। अरे हो सकता, सवाल पढ़ लो तुम, स्क्रीन पॉज करके पहले सवाल पढ़ लो। ये कह रहा दो लिक्विड है, दोनों लिक्विड का जो सरफेस है 90 डिग्री एंगल बना रहा, मतलब ये इंटरफेस यहां से यहां तक लिक्विड है तो ये 90 है, और यहां से यहां तक व्हाइट वाला लिक्विड है, ये 90 डिग्री एंगल बना रहा। और वर्टिकल से दोनों लिक्विड का जो इंटरफेस है वो अल्फा एंगल बना। सवाल पढ़ लो, समझ आ जाएगा। इस लिक्विड की डेंसिटी D1, इसकी है D2, तो आपसे पूछा है D1 by D2 का रेशियो। बेटा घबराना नहीं है बिल्कुल भी। बताओ क्या करोगे, प्रेशर बैलेंस करके मजदूरी या mr star? बोलो बोलो बाबू क्या चाहिए, mr star चाहिए कि मजदूरी चाहिए? आओ देखो ये अल्फा एंगल कितना है सर, पता नहीं, अल्फा बन रहा है और वो भी वर्टिकल से अल्फा इधर है, हम्म, थर्टी सिक्सटी नाइनटी, पता नहीं सर। एज्यूम करो बहुत छोटा सा mr star बताओ। तुम कहोगे सर हमारे दिमाग में कैसे आएगा, प्रैक्टिस से, अभी और सिखाऊंगा, और जो सिखा रहा हूं उसको लगाना सीख धीरे धीरे, मजा आ जाएगा एकदम जोरदार। मतलब ये दुनिया से परे है, कहीं देखा होगा तो बता देना आज तक इतिहास में। आज के बाद तुम्हें भले ही कोई मास्टर बताता हुआ दिख जाएगा, लेकिन आज तक कोई मास्टर खड़े होकर यूट्यूब पे बोल रहा हूं मैं, कोई मास्टर कहीं बताया हुआ तो बता देना आज तक। या हो सकता है कहीं रेयर किसी ने सोचा होगा, कोई बहुत रेयर, लेकिन तुम्हें नहीं मिलेगा, ढूंढ लेना। अल्फा is zero. Sir ये क्या कर रहे हो, कुछ भी मान रहे हो? हाँ, क्योंकि सवाल में नहीं दिया है, यहां पे अल्फा है तो अल्फा कुछ भी हो सकता है। हाँ कुछ भी हो सकता है एंगल, तो जीरो ही क्यों लिया, मेरी मर्जी, मैं जीरो मान के वेरीफाई करना चाहता हूं ऑप्शन को। अगर मैं अल्फा को जीरो लूंगा तो ये तभी होगा जब इन दोनों लिक्विड की डेंसिटी बराबर हो, मतलब then D one बराबर डी टू हो जाएगा। Wait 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 wait, घबराना नहीं है, wait. If alpha is zero degree, अभी अल्फा जीरो से ज्यादा दिख रहा है डायग्राम में, ये लिक्विड डेंसर रहा होगा तभी तो इसने दबा दिया, ये बेचारा भाग गया। अगर दोनों की डेंसिटी बराबर हो तो दोनों का इंटरफेस यहां जाएगा, मतलब वर्टिकल से जीरो डिग्री का एंगल बनेगा। मैंने ये एज्यूम किया, आंसर आ जाएगा। अगर D1 बराबर D2 है तो D1 by D2 का वैल्यू वन आ जाएगा, इसका मतलब हाँ, और ये D1 by D2 की ही तो वैल्यू है, तो ये वन आना चाहिए। कब? जब अल्फा को जीरो रखो। जब अल्फा जीरो तो sine zero zero, cos zero one, one minus one क्या हो जाएगा zero, one upon zero is infinite, infinite आ रहा है, गलत हो गया, ये भी इनफाइनाइट आ जाएगा। देखो cos zero is one, one one two, two by zero infinite, गलत हो गया।
<laughs> ये तो सवाल है, सोच जब कंसेप्ट में mr star लगाएगा तो क्या होगा, जब सवाल की ऐसी तैसी हो रही है। ये भी ऑप्शन सही आ जाएगा क्योंकि जब यहाँ पे जीरो रखोगे cos sine zero is zero and sine zero is zero, तो ये आ जाएगा वन बाई वन वन, और ये भी वन आ जाएगा, मतलब ये दोनों सही हो गए। तो अब सर दोनों में से कौन सा टिक लगाएंगे? बेटा दो ऑप्शन सही होने का मतलब है ये दोनों सही हो सकते हैं, ये तो परमानेंटली गलत हो गए। तो अब क्या कर लोगे? और, और सोचूंगा थोड़ा सा, दूसरा mr star. अब ये सोचो थोड़ा सा, टेन और साइन में मुझे आंसर लाना है। अब थोड़ा सोचो कि अगर डी टू जीरो मान लेता हूं, सर गजब की आपने पहले अल्फा जीरो मान लिया, अब डी टू ही जीरो मान लो। हाँ मैं ये मान रहा हूं कि ये लिक्विड की डेंसिटी डी टू जीरो है, मतलब ये लिक्विड है ही नहीं। हाँ मान सकते हैं, एक ही लिक्विड बचेगा। जब एक लिक्विड बचेगा तो बैलेंस कंडीशन में ऐसा थोड़ी ना होगा कि एक लिक्विड को तुम फिल करोगे और यहां तक फिल्डेड होगा। एक लिक्विड फिल्ड करोगे तो ऐसे फिल्ड होगा पूरा इक्विलिब्रियम कंडीशन में, मतलब ये टोटल एंगल अगर 90 बन रहा है तो वर्टिकल से एक साइड का alpha angle alpha is equal to 45 होगा। मतलब डी टू जीरो है और डी वन को कुछ भी वन मान लेता हूं मैं सिंप्लिसिटी के लिए, तो जो अल्फा है वो 45 आना चाहिए। हाँ तो यहां पे जैसे ही तुमने डी टू को जीरो माना, डी वन को वन माना, तो इसको लिखोगे तुम वन बाई जीरो। क्लियर है? क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करो, अल्फा यहां से जीरो आ जाएगा। यहां पे लिखो one by zero, cross multiplication करो, zero in multiply something is zero और this multiply one is this ही रह जाएगा, मतलब one minus tan alpha is equal to zero, तो tan alpha is equal to one means alpha is equal to 45 degree. This is a correct answer, this is wrong. हो गया काम खत्म। ये हमारे स्टार का जलवा। और देखो ये क्वेश्चन बेटा एम्स 2010 में है, मतलब नीट भी लिया, IT भी लिया और एम्स भी लिया, सबकी ऐसी तैसी करेंगे। चलो देखो सवाल, A liquid is kept in a cylinder vessel which is being rotated about a vertical axis. ये सवाल आपने फ्लूइड में किया होगा। ये सिलेंडर है और इसको वर्टिकल एक्सिस से ओमेगा स्पीड से रोटेट कर दिया, ठीक है ना, ओमेगा गिवन है आपको। तो ऑब्वियस सी बात है यहां पे जो लिक्विड का सरफेस होगा कुछ इस तरीके के फॉर्मेट में आ जाएगा। ओके बढ़िया सर। अब सेंटर से लेकर के सरफेस के बीच में लिक्विड का हाइट डिफरेंस पूछा है, मतलब हाइट पूछा है, ये सवाल पढ़ लीजिए आपको दिख जाएगा। देखिए डिफरेंस इन द हाइट, मतलब इसके और इसके हाइट में डिफरेंस, मतलब liquid at the centre of the vessel and the edge, edge and centre of a vessel के बीच में। अब बड़े इत्तेफाक से जो मैंने ऑप्शन दिया मैंने खुद मैनिपुलेट नहीं किया है, एम्स वालों ने किया है, और मैं अभी कराऊंगा एनएलएम में एआईपीएमटी, एआईपीएमटी 2015, एआईपीएमटी 13, ए, नीट 2017 में कराऊंगा। मतलब मैं नहीं कह रहा कि mr star से मैं पूरे पढ़ा दूंगा, सारे सवाल करा दूंगा, physics पढ़ने की जरूरत नहीं, मैं ये नहीं कह रहा। लेकिन तुम कंपटीशन में अगर पांच, चार, पांच, छह सवाल भी mr star से कर पाए, और वो भी अच्छे वाले, आसान वाले नहीं, तो सोचो तुम कहां पहुंच जाओगे। ये मेंटेलिटी देखो, आसान सवाल नहीं करता mr star, मुश्किल सवाल भी नहीं करता, मुश्किल सवाल का सीधा आंसर बताता है। आओ ये भी अच्छा सवाल है।
आपको इंटीग्रेशन करना पड़ेगा या बर्नौलीज इक्वेशन लगाना पड़ेगा। इसका दो मेथड है, दुनिया करती है इंटीग्रेशन से, मैं करता हूं बर्नौली से, लेकिन सारे ट्रिक का बाप है mr star. ये बहुत छोटी बात कहता है, ये तुम भी सोच सकते हो, एकदम छोटी बात। क्या पूछा है? हाइट। तो चार ऑप्शन में एक ही ऑप्शन में हाइट का डायमेंशन है, तीन ऑप्शन में हाइट का डायमेंशन नहीं है, तो तीन गलत हो जाएंगे। कैसे? तो देखो ये एल ओमेगा होता है वन अपॉन टी, और जी हो जाएगा तुम्हारा एल टी माइनस टू और ये टी, तो ये इससे कटेगा, तो one upon T minus one मतलब ऊपर जाएगा टाइम का डायमेंशन आ रहा, पूछ हाइट रहा, ये वेलोसिटी आ जाएगा। देखिए बेटा यहाँ पे जी का डायमेंशन लिखेंगे आप एल टी माइनस टू, ये पता ही नहीं क्या आएगा, हाइट भी नहीं आएगा, और दो लेंथ आ रहा, टाइम बच जाएगा ना। सीधा देख यहाँ पे भी आएगा one upon T minus two, मतलब जी में आएगा टी माइनस टू और ओमेगा में भी आएगा टी माइनस वन, टाइम बच रहा, लेकिन मुझे टाइम नहीं, सिर्फ हाइट चाहिए। यहां पे देखो जी में एक आएगा लेंथ और आर स्क्वायर में भी लेंथ आएगा, तो नीचे लेंथ आ रहा एल क्यूब, नीचे मुझे तो हाइट चाहिए ना, तो हाइट का डायमेंशन होता है सिंपल एल, यहां पे हाइट का डायमेंशन आ जाएगा सिर्फ एल का पावर वन, मतलब सेकंड ऑप्शन is correct, बात खत्म। कहां पड़े हो चक्कर में? <laughs> और ऐसे सवाल आते हैं क्या? <laughs> तो ये क्या है? और देखो समय थोड़ा कम है, ये है बेटा NEET 2013 का सवाल। ये सवाल आपने फ्लूइड में किया होगा। क्या कहता है सवाल समझिए। एक ऑब्जेक्ट लिया <clears throat> सॉलिड और बॉल जिसकी डेंसिटी है सिग्मा, उसको यहां से लिक्विड का डेंसिटी है रो, लिक्विड का डेंसिटी है रो, यहां से सिग्मा वाले ऑब्जेक्ट को रिलीज किया, तो रिलीज करोगे तो सिग्मा कम होना चाहिए डेंसिटी, देखो सिग्मा कम है मतलब ऑब्जेक्ट की डेंसिटी कम है और लिक्विड की डेंसिटी रो देखो ज्यादा है, तो बायंट फोर्स लगेगा, बायंट फोर्स की वजह से जंप करेगा और जंप करके सरफेस पे रुकेगा नहीं, सरफेस से कुछ एच हाइट तक, मैक्सिमम हाइट तक जाएगा। वो कितने मैक्सिमम हाइट तक जंप करेगा वो बताओ। ये एक्सपेरिमेंट आप घर पे भी कर सकते हो, बहुत हल्का बॉल लो और उसको डी डेप्थ पे नीचे ले जाके छोड़ दो, तो भागता हुआ आएगा और लिक्विड सरफेस से एच हाइट तक जंप करेगा। अरे हाँ सर ऐसा तो होता है, चलो देखते हैं कैसे करेंगे सवाल को सॉल्व। तो एक मजदूरी जो एकदम युगांडा वाली मजदूरी है वो है बेटा, पहली मजदूरी है कि आप, क्या है पहली मजदूरी, कि आप यहां पे फोर्स निकाल के यहां पे वेलोसिटी निकाल ले <laughs> और वेलोसिटी से हाइट निकाल ले, h is equal to V square by two G. ये बहुत बड़ा मजदूरी है, ये नहीं करना। एक दूसरा मजदूरी है वर्क एनर्जी थ्योरम से, कि जब यहां से छोड़ूंगा <clears throat> तो ग्रेविटेशनल फोर्स नीचे लगेगा mg और यहां से यहां तक लगता रहेगा, क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स लिक्विड के अंदर हो ऑब्जेक्ट या बाहर हो लगेगा, और बायंट फोर्स यहां से यहां तक लगेगा। तो total work done is equal to change in kinetic energy, total work done is equal to change in kinetic energy. और ध्यान से देखेंगे मैंने रिलीज किया है तो इसका स्पीड है यहां पे जीरो, और मैक्सिमम हाइट पे जाएगा तो भी स्पीड जीरो हो जाएगा, मतलब change in kinetic energy zero हो गया। वर्क डन बाय ग्रेविटी हो जाएगा M G into Capital H plus small H, ये हो गया work done by gravity with a negative sign. Sir कैसे? तो यहां से यहां तक ग्रेविटेशनल फोर्स नीचे लग रहा और यहां से यहां तक लगा है, तो minus M G force into displacement small H plus capital H minus work done by buoyant force हो जाएगा बेटा, ऊपर लगेगा buoyant force rho V G into small H is equal to zero. आप ध्यान से देखेंगे <clears throat> तो एम को मास को लिख सकते हैं सिग्मा इंटू वी, ये इससे कैंसिल होगा, चार पांच लाइन सॉल्व करके आंसर आएगा। लेकिन तुम्हें क्या चाहिए, मजदूरी या mr star? यहां से सॉल्व करके आप एक बार आंसर जरूर निकालना बेटा, ठीक है। अब तुम mr star सीखो। ये कह रहा रो ज्यादा है, लेकिन एग्जैक्टली कितना ज्यादा है वैल्यू नहीं लिखी। अगर वो लिखता ये फाइव है ये टू है तो हम कहते हैं कि रो ज्यादा है सिग्मा कम है, लेकिन ज्यादा कम बेटा इसने कुछ लिखा ही नहीं। यस सर, तो फिर एक केस अज्यूम करना चाहता हूं, बस सोचना चाहता हूं कि अगर सिग्मा बराबर रो होता तो क्या होता, क्योंकि सारे ऑप्शन में सिग्मा और रो के टर्म्स में आंसर है। अगर मैं मा, इफ ये मानूं कि इफ रो बराबर सिग्मा, तो सर रो बराबर सिग्मा तो ये तो आर्किमिडीज का फर्स्ट केस हो गया। हाँ, मतलब जहां रखोगे वही रह जाएगा। हाँ, मतलब लिक्विड तक पहुंचेगा नहीं ना है, तो जंप कैसे करेगा, नहीं करेगा, तो ये आना चाहिए जीरो। ओ दादा हो गया, तुम खेल लिए आंसर। और इतना लिखने क्या चाहते तो दिमाग में सोच सकते हो। अगर सिग्मा ज्यादा होता तो ये सिंक करता, सिग्मा कम है तो जंप करेगा, और बराबर है तो जहां छोड़ दोगे वही रहेगा। तो दोनों को बराबर रखो, <clears throat> जैसे ही बराबर रखो तो जंपिंग हाइट ये स्मॉल एच के टर्म्स में आ रहा, गलत है। अच्छा, सारे ऑप्शन स्मॉल एच के टर्म्स में होंगे, जितना डेप्थ नीचे है ना वो लिखना है आपको, तो कितना हाइट जंप करेगा वो निकालना है। ये जी खत्म। अच्छा, <clears throat> जैसे ही यहां पे इक्वल रखोगे वन अपॉन जीरो तो ये इनफाइनाइट आ गया। देखो यहां पे बराबर रखने से ऑप्शन गलत हो गया, और यहां पे इक्वल रखोगे तो ऊपर में आ जाएगा टू एच, गलत है। यहां पे इक्वल रखोगे आ रहा है जीरो, मतलब ये सही है, हो गया। बजाओ ताली, बताओ मोक्ष मिला कि नहीं मिला। नेक्स्ट लेक्चर में फिर किसी और टॉपिक के mr star के साथ हम मिलते हैं। आ, अगर आपको ये बहुत बढ़िया लगा तो कमेंट में बताइए, बहुत अच्छी बात है। फिर अपन mr star series को कंटिन्यू रखेंगे, ठीक है, और इसको शेयर करिए। धन्यवाद।